हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो एक बार फिर से आपका स्वागत है फीमेल फर्स्ट सीरीज़ में। तो आज हम लेकर आए हैं आयशामलिक जी के बारे में। तो आयशामलिक जी आपकी जो है, हमने जैसा कि आपको प्रॉमिस किया, हम इंडिया एंड वर्ल्ड, तो वर्ल्ड में पाकिस्तान भी आता है, तो कोई ऑफेंड होने की ज़रूरत नहीं है, पाकिस्तान के बारे में बात हो रही है, भाई न्यूज़ है तो ऑब्वियस सी बात है, आपको पता होना चाहिए। तो पहली बात है आयशामलिक, ठीक है। आयशामलिक जी को पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज, समझिए इस पोस्ट पर पहली महिला जज वहाँ पे पहली बार पहुँची है और उनका शपथ ग्रहण समारोह शीर्ष अदालत में आयोजित किया गया था। पाकिस्तान के जो मुख्य न्यायाधीश हैं, न्यायाधीश हैं गुलजार अहमद, उन्होंने इनको शपथ दिलाई। और आयशामलिक की क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम जानेंगे वो थोड़ी देर में। आयशामलिक क्या है, इससे पहले लाहौर कोर्ट में जज थी, ठीक है, जिन्हें अब सुप्रीम कोर्ट में काम करने का मौका मिला है। ये पाकिस्तान के न्यायिक इतिहास में एक महत्वपूर्ण क्षण है माना जा रहा है। इस घटना को रूढ़िवादी मुस्लिम देश में न्यायिक मील के पत्थर के रूप में माना जा रहा है। तो आपका उन, उनकी क्वालिफिकेशन जो है वो है आपकी हार्वर्ड लू लॉ स्कूल से एल एल एम ग्रेजुएट हैं आपकी न्यायमूर्ति आयशामलिक। और 2012 में ये क्या था कि लाहौर उच्च न्यायालय में जज के रूप में पदोन्नत होने से प्रमुख एक प्रमुख कॉरपोरेट और वाणिज्यिक कानून फर्म में पार्टनर थी, ठीक है। और यह वर्तमान में लाहौर उच्च न्यायालय में चौथी सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश थी ये। फिर वहाँ पे वह अपने अनुशासन, निष्पक्षता और अखंडता के लिए जानी जाती हैं और इनके कई प्रमुख संवैधानिक मुद्दों पर इन्होंने सख्त अपने फैसले लिए हुए हैं, जिसमें चुनावों में संपत्ति की घोषणा, गन्ना उत्पादकों को भुगतान और पाकिस्तान में अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता को लागू करना इसमें इनके महत्वपूर्ण फैसलों में शामिल हैं। और आयशामलिक जी को पाकिस्तान के सर्वोच्च न्यायालय में प्रमोशन मिल गया है। अब न्यायमूर्ति आयशामलिक जून 2021 तक, सॉरी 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 इकतीस तक, ठीक है, ये गलत नहीं लिखा हुआ है, सही लिखा हुआ है, 2031 तक इनको क्या होगा, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश के रूप में ये कार्य करेंगी। और दिलचस्प बात यह है कि 2031 में पैंतीस ये इनकी जो एज हो जाएगी वो पैंसठ वर्ष हो जाएगी, ठीक है। तो पैंसठ वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होने से पहले न्यायमूर्ति आयशामलिक जी पाकिस्तान के सर्वोच्च न्यायालय में सबसे वरिष्ठतम न्यायाधीश होंगी और बहुत ज़्यादा मुमकिन है कि वो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस भी हो सकती हैं, अगर वहाँ की रूढ़िवादी सोच ने अपना वर्चस्व नहीं दिखाया या कोई पंगा नहीं फैलाया देन. ओके, तो आई होप ये वीडियो और ये नॉलेज जान के आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for listening me.